हेलो एवरीवन। सो बच्चों, आज हम लोग करने वाले हैं अपनी आपकी क्लास फर्स्ट का चैप्टर नंबर वन, ठीक है। आपकी बुक है मृदंग, ठीक है, उसका आज हम यूनिट वन पढ़ेंगे, माय फैमिली एंड मी, ठीक है। ये आपकी यूनिट का नाम है, यूनिट नंबर वन का। लेकिन इसमें चैप्टर नंबर वन है, उसका नाम हमारा क्या है, two little hands. क्या नाम है इसका, two little hands. आज हम इसको पढ़ेंगे। सो, बच्चों, हम शुरू करते हैं अपने इस लेक्चर को, अपनी इस क्लास को। पहले आप लोग मेरे साथ साथ हम इस चैप्टर को पढ़ेंगे और फिर उसके साथ साथ उसके बाद हम इसका हिंदी मतलब समझेंगे, ठीक है। सो क्लास शुरू करते हैं अपने इस क्लास को, ठीक है। तो यहाँ पर है two little hands. टू मतलब दो, लिटिल मतलब छोटे, हैंड्स मतलब हाथ, तो दो छोटे हाथ, ठीक है। उसके बारे में चैप्टर है ये, पढ़ते हैं। Two little hands go clap clap clap, two little legs go tap tap tap, two little eyes are open wide, one little head goes side to side, two little eyes to look around, two little ears to hear any sound, one little nose to smell and breathe, one little mouth that likes to eat, hands to clap, legs to walk, nose to smell, mouth to talk, head to move, eyes to see. I have a little body that belongs to me. ये देखो, आप लोगों ने मेरे साथ साथ पढ़ा। अब हम इसका हिंदी मतलब समझते समझते फिर इस चैप्टर को समझेंगे, ठीक है। two little hands, दो छोटे हाथ, गो क्लैप क्लैप क्लैप। आपके छोटे छोटे हाथ, देखो ये बच्ची है, इसके छोटे छोटे हाथ है दोनों। अभी क्या कर रही है बच्ची, क्लैप कर रही है। तो क्या कह रही है, दो छोटे हाथ जाओ क्या करो, क्लैप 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 करो, ठीक है। दो छोटे पैर, टू लिटिल लेग्स, टू मतलब दो, T W O two, little मतलब छोटे और लेग्स मतलब पैर, तो दो छोटे पैर क्या करो, गो टैप टैप टैप। देखो यहाँ पे बच्चे चल रही है तो उसे पैट पैट टैप टैप कर रही है ना। बच्चे चलते हैं, आप लोग चलते हो तो उसे वो स्लीपर्स पहन के, तो आप लोगों के पैर टैप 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 करते हैं ना। तो ऐसे यहाँ पर ये बच्ची कह रही है two little hands, दो छोटे हाथ, जाओ क्या करो, क्लैप क्लैप क्लैप। दो छोटे पैर, टू लिटिल लेग्स, क्या करेंगे, टैप टैप टैप, ठीक है। फिर क्या है, टू लिटिल आईज। देखो इस बच्ची की कितनी छोटी छोटी सी आंखें हैं, लेकिन क्या है, दो छोटी आंख, आंख मतलब आईज मतलब आंखें, आईज मतलब आंखें, दोनों आंखें, तो दो छोटी आंखें, Are open wide, open मतलब खुली और वाइड मतलब चौड़ी, ठीक है। तो दो छोटी आंखें हैं पर क्या है वो चौड़ी है, मतलब खुली हुई है, बड़ी बड़ी सी खुली खुली है, है ना। तो क्या है, दो छोटी आंखें खुली हुई हैं बड़ी बड़ी, है ना, ठीक है। फिर क्या है, वन लिटिल हेड, एक छोटा सर, क्या है, एक छोटा sir goes side to side, एक छोटा सा हेड मतलब सर, एक लिटिल मतलब छोटा, तो एक छोटा सर कैसे होता है, साइड टू साइड, ऐसे मूव करते हैं ना हम अपने सर को, ऐसे कभी इस साइड कभी इस साइड अपने हेड को, है ना। तो क्या होता है, वन लिटिल हेड, एक छोटा sir goes side to side, ठीक है। फिर क्या है, टू लिटिल आईज, दो छोटी आंखें, क्या है, दो छोटी आंखें। टू लुक अराउंड, लुक मतलब देखना, अराउंड मतलब आसपास, ठीक है। तो दो छोटी आंखें हैं, टू लुक अराउंड आसपास देखने के लिए, दो छोटी आंखें हैं किस लिए, आसपास देखने के लिए। टू लिटिल ईयर्स, दो छोटे कान हैं किस लिए, to hear any sound, hear मतलब सुनना, एनी मतलब कोई भी, साउंड मतलब आवाज। तो दो छोटे कान हैं कोई भी आवाज सुनने के लिए, दो छोटी आंखें हैं आसपास देखने के लिए, दो छोटे कान हैं कोई भी आवाज सुनने के लिए। देखो यहाँ पे बच्चा है, यहाँ पर इसको देख रहा है इस इंसेक्ट को, तो दो छोटी आंखें हैं जो कि आसपास देखने के लिए हैं। फिर क्या है, वन लिटिल नोज, आपके पास एक ही नोज है, आईज दो हैं, ईयर्स दो हैं, नोज कितनी है, एक ही है। तो वन लिटिल नोज, एक छोटी सी नोज है, टू स्मेल करने के लिए, टू स्मेल एंड ब्रीद, और सांस लेने के लिए, स्मेल करने के लिए मतलब सूंघने के लिए, ठीक है। आपके क्या होता है ना, कभी कभी जलने की स्मेल आती है ना, तो हम लोग नोज, नोज से ही आती है हमें स्मेल। तो एक छोटी सी नोज है जो कि स्मेल करने के लिए, सूंघने के लिए है, और ब्रीथ का मतलब क्या होता है, सांस लेना। एक छोटी सी नोज है जो कि सूंघने के लिए है और सांस लेने के लिए। वन लिटिल माउथ, एक छोटा सा मुंह है, माउथ मतलब मुंह है, जिसे खाना पसंद है। लाइक का मतलब पसंद होना, ईट का मतलब खाना, तो जिसे खाना पसंद है, ठीक है। अब लास्ट में क्या है, हैंड्स टू क्लैप, हाथ है क्लैप करने के लिए, लेग्स है, पैर है चलने के लिए, legs to walk, nose to smell, नाक है स्मेल करने के लिए, सूंघने के लिए, माउथ टू टॉक, मुंह है बोलने के लिए, हेड टू मूव, हेड है सर है घुमाने के लिए, आईज टू सी, आंखें हैं देखने के लिए, आई मेरे पास, मेरे, हैव मतलब मेरे पास होना, पास, मेरे पास, I have a little body, एक छोटी सी बॉडी है, दैट बिलोंग्स टू मी, जो कि मेरी है, ठीक है, मतलब मेरे पास एक बॉडी है जो कि मेरी खुद की है, ठीक है। समझ में आ गया? दोबारा पढ़ते हैं।
देखो क्या है, two little hands, दो छोटे हाथ, करो clap clap clap. Two little legs, दो छोटे पैर, करो टैप टैप टैप। दो टू लिटिल आईज, दो छोटी आँखें, आर ओपन वाइड, खुली हुई हैं, ठीक है। वन लिटिल हेड, एक छोटा sir, goes side to side, एक छोटा सर कहाँ जाता है, साइड टू साइड मूव करता है। टू लिटिल आईज, दो छोटी आँख के, टू लुक अराउंड, आस पास देखने के लिए। टू लिटिल ईयर्स, दो छोटे कान, टू हियर एनी साउंड, दो छोटे कान कोई भी आवाज़ सुनने के लिए। वन लिटिल नोज, एक छोटी नाक, टू स्मेल एंड ब्रीथ, एक छोटी नाक स्मेल करने के लिए, सूंघने के लिए और सांस लेने के लिए। वन लिटिल माउथ, एक छोटा मुंह, दैट लाइक्स टू ईट, जिसे खाना पसंद है। देखो यहाँ पर ये बच्चे, यहाँ पर ये बच्ची खा रही है और यहाँ पर अपनी नोज से स्मेल कर रहा है। समझ में आ गया। अब लास्ट में क्या है, हैंड्स टू क्लैप, हाथ क्लैप करने के लिए। और देखो यहाँ पे ये बच्चा ऐसे आवाज़ सुन रहा है, उसके पास ईयर्स है, ईयर से आवाज़ सुन रहा है। हैंड्स टू क्लैप, हाथ क्लैप करने के लिए। लेग्स टू वॉक, पैर चलने के लिए। नोज टू स्मेल, नाक स्मेल करने के लिए। माउथ टू टॉक, मुंह बोलने के लिए। हेड टू मूव, सर घुमाने के लिए। आईज टू सी, आंखें देखने के लिए। I have a little body, मेरे पास एक छोटी सी शरीर है, छोटा सा शरीर है, दैट बिलोंग्स टू मी, जो कि सिर्फ और सिर्फ मेरा है। समझ में आ गया, क्लियर हो गया यहाँ तक का चैप्टर। अब देखो कुछ न्यू वर्ड्स हैं, न्यू मतलब नए, ठीक है, वर्ड्स मतलब शब्द, तो न्यू वर्ड्स हैं कुछ। हैंड हाथ, लेग पैर, H E A D head sir, E Y E आँख, ई ए आर ईयर कान, N O S E nose नाक, और M U M O U T H mouth मतलब मुंह, ठीक है, H A N D hand, L E G leg, ठीक है। अब यहाँ पर ये कुछ पार्ट्स ऑफ द बॉडी हैं। अब बच्चों देखो यहाँ पे हमारा चैप्टर तो खत्म हो गया है, यहाँ पे हम लोगों ने पढ़ लिया, यहाँ पे बच्ची ने जो जो कहा। अगर आप लोगों को ये चाहते हो बच्चे लोग कि मैं आपको इसकी एक्सरसाइज भी कराऊं इसी तरह से बोल बोल के समझा समझा के, एक बार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट में बस हाई लिख देना या लाइक का बटन कुछ भी आप लोग ऐसा कर देना, मैं समझ जाऊंगी कि आप लोग चाहते हो कि मैं आप लोगों के लिए एक्सरसाइज भी बोल बोल के पढ़ाऊँ, ठीक है। सो गाइज बच्चों हमारा ये chapter number 1 two little hands ये कंप्लीट हो गया हमारा चैप्टर, ठीक है। अब इसके बाद उसका चैप्टर नंबर 2 होगा वो हम लोग अपनी कल की क्लास में करेंगे। सो बच्चों मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। आई होप, अब मुझे आशा है आप लोगों को अच्छा लगा हो मेरा ये क्लास, मेरा ये लेक्चर, आपको मेरा पढ़ाना आप लोगों को अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, अपने कुछ फ्रेंड्स मेरी वीडियोस को प्लीज़ शेयर भी करना और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट भी करना, ठीक है। और प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर देना, नीचे एक रेड कलर का बटन होगा, प्लीज़ उसको प्रेस कर देना, ठीक है बच्चों। Thank you so much, line तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।